UPPCS RO ARO को लेकर जो धरना प्रदर्शन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर किया गया, वह पूर्णतः सफल रहा। सफल किस मायने में रहा और परीक्षा तिथि को लेकर आयोग ने जो बोला, क्या आयोग बैकफुट पर आ गया है? पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है। खबर अंदर की UPSSSC PET 2024 को लेकर बड़ी खबर है। देश के प्रधानमंत्री का बड़ा ऐलान है। पूरी जानकारी, ऐसी जानकारी आपको पूरे सोशल मीडिया पर कहीं नहीं मिलेगा। तो आइए जान लेते हैं पहली खबर के बारे में। पहली खबर UPPCS RO ARO को लेकर है और आपको मालूम होना चाहिए कि ro ARO को लेकर जो धरना प्रदर्शन किया जा रहा है उसके संबंध में मैंने आपको अवगत कराया था कि 7 और 8 तारीख को जो परीक्षा होने वाली है उसमें परिवर्तन हो सकता है या फिर आयोग मजबूर हो जाएगा एक दिन परीक्षा कराने को लेकर। पिछला वीडियो उठाकर देख लीजिए, चाहे 7 तारीख को या 8 तारीख को, क्योंकि आपके अंदर बड़ा दम है। अगर संख्या बल के साथ आपने प्रदर्शन कर दिया, अपनी मांग को आखे आगे रख दिया, तो गारंटेड है आपकी मांगें पूरी होंगी। और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव और वहां के अधिकारी भीड़ देखकर डर गए हैं। इसका मतलब कि बैकफुट पर आ गए हैं और छात्रों की जीत होने वाली है। जीत इस बात की कि परीक्षा एक ही दिन कंडक्ट कराया जाए। लेकिन ro ARO को लेकर बड़ी अच्छी खबर नहीं है। ro ARO की परीक्षा भी 2 दिन होगी, अभी तो यही मामला चल रहा है। लेकिन पीसीएस की परीक्षा वन डे कराने की पूरी प्लानिंग अंदर अंदर चल रही है। दोस्तों, यह खबर आपको कोई नहीं बताएगा, क्योंकि आप लगे हैं, लगे रहेंगे तो कामयाबी मिलेगी, हटेंगे तो कामयाबी नहीं मिलेगी। मेरा कहने का तात्पर्य है कि आज जो आपको खबर मैं दे रहा हूँ, हकीकत बता रहा हूँ, आपके धरने का कमाल है, आपके प्रदर्शन का कमाल है। वैसे आपने शांतिपूर्वक प्रदर्शन किया, केवल अपनी मांगों को आयोग तक पहुंचाने का प्रयास किया, और हर व्यक्ति अपने हक के लिए लड़ता है। जब उसके साथ इंसाफ नहीं होता है, उसके साथ कुछ गलत होने वाला होता है, या मेरे साथ कुछ गलत होने वाला हो, या आपके साथ कुछ गलत होने वाला हो, तो आप अपने इंसाफ के लिए आगे बढ़ेंगे। और आप आगे बढ़े तो पीसीएस वालों को फायदा होने जा रहा है। एक दिन परीक्षा होगी, लेकिन ro ARO के बच्चे उतने नहीं दिखे, इसलिए ro ARO भी अपना कार्यक्रम शुरू कर दें जिससे परीक्षा वन डे हो सके, एक दिन में हो सके। और एक दिन में होने से बहुत लाभ है। अगर 2 दिन परीक्षा हो गया भैया तो बड़ा पछताना पड़ेगा, तब आपको कहने से कुछ नहीं आएगा। आयोग कह देगा भैया नॉर्मलाइजेशन था, ऐसा हो सकता है नॉर्मलाइजेशन में हमने बैलेंस करने का प्रयास किया है, तो आप क्या करेंगे? इसलिए पीसीएस वालों के लिए बधाई है। और आयोग बैकफुट पर ना होता तो वह यह बात नहीं कहता कि भैया हम सात आठ तारीख की कोई आधिकारिक नोटिस जारी नहीं किए हैं कि हम सात आठ दिसंबर को परीक्षा कराने जा रहे हैं। हमने आपसे क्या बोला था कि परीक्षा आगे बढ़ सकता है या फिर इन्हें एक दिन परीक्षा कराना पड़ेगा। और एक एक बात मेरी सही साबित हो रही है। अगर आप पिछला वीडियो देखे होंगे तो आपको जानकारी होगी। बताइए, इस तरह की ऑथेंटिक जानकारी पूरे यूट्यूब यानी कि पूरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपको किसी ने दी थी? लोअर पीसीएस को लेकर ऐसे बातें कहा गया मेरे द्वारा, मेरे द्वारा कहा गया भैया ये ट्विटर ट्विटर खेलने से कुछ नहीं होगा। पत्र दस हजार पत्र पहुंचना चाहिए सीएम ऑफिस और दस हजार पत्र पहुंचना चाहिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में। पत्र में इतना ही जिक्र होना चाहिए भैया पाँच साल हो गए आप भर्ती नहीं दे रहे हैं, हम ओवर एज हो रहे हैं भर्ती की तैयारी करते करते। जब पत्र की संख्या दस हजार होगी, एक गड्डी लगा होगा अध्यक्ष जी से ऊपर, तो समझ लीजिए कि अध्यक्ष जी का नज़र बार बार उसी पर जाएगा, मुख्यमंत्री जी का नज़र बार बार उसी पर जाएगा और उसके लिए आदेश जारी होगा और आपकी भर्ती आ जाएगी। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूँ। यूपी ट्रिपल एस सी की पेट परीक्षा से अभ्यर्थी तंग हो गए हैं और अभ्यर्थी कह रहे हैं परीक्षा नहीं होनी चाहिए, बिना परीक्षा के लोअर पीसीएस की वैकेंसी आनी चाहिए। तो यह अभी संभव नहीं भैया। संभव तभी होगा जब पचास हजार छात्र मैदान में हो और सरकार से मांग करे, अपने हक की मांग करे, भैया पेट हटाओ नहीं तो कैरियर बर्बाद हो जाएगा। अगर कैरियर आपका बर्बाद नहीं हो रहा है तो आप धरना प्रदर्शन नहीं करेंगे, कैरियर आपका बर्बाद हो रहा है तो आप धरना प्रदर्शन करेंगे, पेट से आपको लाभ नहीं हो रहा है तो धरना प्रदर्शन करेंगे, पेट से लाभ हो रहा है तो धरना प्रदर्शन नहीं करेंगे। तो अभी करंट में ऐसी कोई प्लानिंग किसी की दिख नहीं रही है, परंतु अंदर खाने कमेंट बॉक्स में विरोध चल रहा है कि भैया पेट ना हो तो बड़ा अच्छा है। तो कितने लोग पेट चाहते हैं, कितने लोग पेट नहीं चाहते हैं, देखता हूँ कितने कमेंट आते हैं, कितने लाइक आते हैं। जितना लाइक होगा वे सभी पेट का विरोध करेंगे, जितना लाइक होगा वे सभी पेट का विरोध करेंगे, और जितना डिसलाइक होगा वे सभी जो है पेट के पक्ष में रहेंगे। तो मैं देखता हूं कि लाइक कितना होता है और डिसलाइक कितना होता है, यह देखने वाली बात होगी। पेट के साथ कितने लोग हैं और पेट के साथ कितने लोग नहीं हैं। पेट के साथ जो होंगे वो लाइक करेंगे, नहीं डिसलाइक करेंगे, और जो पेट के विरोध में होंगे वो वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट बॉक्स में भर भर के अपनी बातें रखेंगे, जिससे अन्य लोग पढ़ें और सबकी मंशा जान सके कि पेट का कौन विरोध कर रहा है, कौन पक्ष में है और पक्ष में क्यों है, इसके बारे में भी लिखिए। चलिए, देश के प्रधानमंत्री जी का एक बड़ा ऐलान हुआ है, भैया अवसर मिल रहा है, नौकरी छोड़ो, पकौड़ा छोड़ो, अब बन जाओगे नेता। कैसे नेता, तो आइए जान लेते हैं। कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, गगन प्रताप जी एक ट्वीट करते हैं, दो करोड़ प्रत्येक साल युवाओं को नौकरी देने के बाद लॉन्च है एक लाख युवाओं को नेता बनाओ योजना। न्यूज ट्वेंटी फोर का लगाए हैं, कितना सही कितना ये फैक्ट चेक करें भाई, न्यूज ट्वेंटी फोर वाले जानते होंगे। PM MODI, मैं देश के एक लाख ऐसे युवाओं को राजनीति में लेकर आऊँगा जिनके परिवार का राजनीति के साथ कोई लेने देना नहीं है। इसका मतलब है नौकरी छोड़ो, विधायक बनो, सांसद बनो, क्या जरूरत है भैया नौकरी? पच्चीस तीस हजार को नौकरी, विधायक बनोगे, सांसद बनोगे, कितना मजा है, कितना मजा है। पेंशन ऊपर से, मजा ही मजा, गाड़ियाँ गाड़ियाँ, पावर पावर। तो आप बताओ, नौकरी करना चाहते हो या देश के प्रधानमंत्री जी के साथ जाना चाहते हो? उनकी बातों को आप कितना एग्री करते हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं देता रहता हूँ। वीडियो पसंद आए खूब लाइक करो, खूब शेयर करो, इतना शेयर करो, इतना लाइक करो कि इसी तरह की जानकारी आपको इस चैनल से मिलती रहे। जितना लाइक होगा, जितना शेयर होगा, आपको इस चैनल के माध्यम से उतनी ही ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी। अब यह आपके ऊपर निर्भर करता है कितना लाइक, शेयर और कमेंट करते हो। अब इतना अच्छा भाग्य कहाँ है कि हम नेता बन पाएँ, हम विधायक बन पाएँ, हम सांसद बन पाएँ, हम मंत्री बन पाएँ, सरकार के साथ काम करें। सबके भाग्य नहीं होते हैं। अगर आपको अवसर मिल रहा है और सरकार के द्वारा अवसर दिया जा रहा है तो उस अवसर का आपको लाभ उठाना चाहिए। मंत्री विधायक बनने का सपना पूरा करना चाहिए, जो कि देश के प्रधानमंत्री जी कराने वाले हैं। गगन प्रताप इसी के संबंध में लिख रहे हैं, दो करोड़ प्रत्येक साल युवाओं को नौकरी देने के बाद लॉन्च है एक लाख युवाओं को नेता बनाओ योजना। देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा, और बहुत अच्छी बात, मैं देश के एक लाख ऐसे युवाओं को राजनीति में लेकर आऊंगा जिनके परिवार का राजनीति के साथ कोई लेना देना नहीं। कौन कौन नेता बनना चाहता है बताओ? विधायक कौन कौन बनना चाहता है? सांसद कौन कौन बनना चाहता है? अगर आप सांसद बनना चाहते हो, विधायक बनना चाहते हो तो भैया लाइक करो, अगर नहीं बनना चाहते हो तो कमेंट करो और अपनी बातें लिखो और वीडियो को शेयर करो। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।